Family Guru. साकार करें सपने अपने।
नमस्कार and welcome to my show family Guru. आप जानते हैं मैं हर बार आपकी लाइफ से आपकी छोटी छोटी बारीक चीज़ों से जुड़ी बहुत सारी बातें आपसे बात करती हूँ, बताती हूँ, डिस्कस करती हूँ। मैंने सोचा क्योंकि ये टाइम मेरी फीमेल व्यूअर्स का सबसे ज़्यादा रहता है और आप लोग कितना टाइम अपने घर की किचन में खड़ा करते हैं, काम करते हैं, अपनी फैमिली को देखते हैं, नर्चर करते हैं, लेकिन किचन से जुड़ी छोटी छोटी बातें अगर आपको पता चल जाए जिससे बैड लक का कोई सिम्टम ही घर में ना रहे तो कितना अच्छा होगा। तो मैंने सोचा आज इन्हीं छोटी छोटी चीज़ों को डिस्कस करते हैं, आपकी किचन के ख़जाने को खोलते हैं और आपकी लाइफ को ईजी करते हैं। तो फिर देर किस बात की, आइए शो की शुरुआत करते हैं। आइए बात करते हैं आज के पहले महा उपाय की। अगर आपको ऐसा लगता है कि आपकी लाइफ में दिक्कतें बहुत ज़्यादा बढ़ रही हैं, चिक-चिक बहुत ज़्यादा हो रही है घर में, तो गाय को हरी घास खिलाने पर ये प्रॉब्लम सॉल्व होती है। आइए बात करते हैं सबसे पहले आपके किचन की सबसे ज़रूरी चीज़ की। सोचिए अगर आपकी किचन में कढ़ाई ना हो, आपकी किचन में तवा ना हो, तो आपकी लाइफ कैसी हो जाएगी? आप रोटी कैसे बनाएंगे? एक मिनट का काम पच्चीस मिनट में होने लगेगा। कढ़ाई नहीं होगी तो बेसिक सूखी सब्जियां कैसे बनेंगी? ये जो दो बेसिक चीज़ें हैं ना आपकी किचन की, ये आपकी लाइफ के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप जानते हैं क्यों? क्योंकि आपकी कढ़ाई और आपका तवा एक प्लैनेट को रिप्रेजेंट करता है और ये प्लैनेट है राहु। और ये राहु आपकी लाइफ में कोई भी चीज़ जो अचानक बुरी होती है या अचानक अच्छी होती है, यानी कि ज़मीन से ऊपर और ऊपर से नीचे, यही प्लैनेट पहुंचाता है। तो अगर आप अपनी किचन में ये दो आइटम्स को ठीक कर लें तो आपका राहु कितना पॉजिटिव हो सकता है। अब बात ये हुई कि हम इसको ठीक कैसे करें। हम तो अपनी तरफ से इसको ठीक ही करते हैं। कहाँ ठीक करते हैं? रात को अगर आप गंदा तवा गैस के ऊपर छोड़ जाते हैं या गंदी कढ़ाई को छोड़ जाते हैं और सोचते हैं अरे सुबह धो लेंगे, इसको सिंक में रख देते हैं, उसमें पानी भर कर रख देते हैं, तो ये सब नहीं कीजिए। आपका ऑलरेडी लाइफ में जितनी चीज़ें मुश्किल में चल रही होंगी वो और मुश्किल में हो जाएंगी। आपकी कढ़ाई और तवा हमेशा क्लीन रहना चाहिए, ये बेसिक नेसेसिटी भी है, हाइजीन फैक्टर से भी अच्छा है और आपको अपने राहु को भी अच्छा करना है। तो रात को इसको क्लीन करके सोएं। तवे और कढ़ाई को कभी भी धोने के बाद उल्टा कर कर नहीं रखना है, आपको हमेशा इसको क्लीन करना है। कुछ लोग तवा ऑन करते हैं और उस पर ठक ऐसे पानी की छींट मारते हैं और एकदम सर की आवाज़ आती है। ये एक्चुअली आपके राहु को ख़राब करता है, ये आपकी प्रॉब्लम्स को और ज़्यादा इग्नाइट करता है। तो ये सर की आवाज़ तवे से आप नहीं निकाला करें। इसके अलावा कई बार हम कढ़ाई में सामान डालकर भूल जाते हैं, वो गैस पर काली होती रहती है, गर्म होती रहती है। ये भी आपके प्लैनेट्स के नेगेटिव इम्पैक्ट को देता है और इलेक्ट्रिसिटी और गैस की भी वेस्टेज है, तो ये भी नहीं करें। इसके बाद तवे को आपको हमेशा क्लीन करना चाहिए। तवे को अगर आप थोड़ा सा दूध का छींटा मारकर क्लीन करते हैं तो आपकी कुंडली में अगर चंद्रमा आपको दिक्कत दे रहा है, आपको इमोशनल इश्यूज हैं, तो वो सॉल्व हो जाएंगे। इसके बाद तवे पर जब आप पहली रोटी बनाते हैं तो वो थोड़ी बड़ी और मोटी बनाएं। फिर इस बड़ी और मोटी रोटी के आप चार हिस्से कर लें और इस चार हिस्से को आपको कैसे यूज़ करना है ये आपको थोड़ी देर में बताऊंगी, अभी नहीं, क्योंकि मैं आपसे सिर्फ तवे की नहीं रोटी की भी बात करूंगी। लेकिन बस ये याद रखें कि तवे पर हमको सबसे पहले दूध का छींटा मारकर साफ़ करना है और फिर उस पर मोटी रोटी बनानी है। इस रोटी का क्या करेंगे ये आपको बाद में बताऊंगी, अभी तवे से रिलेटेड और बातें जानिए। देर नहीं करते हैं, बात करते हैं आज के दूसरे महा उपाय की। आपकी किचन में अगर आपको लगता है आपका केतु खराब है, आपका बच्चा आपकी नहीं सुनता है, मेल चाइल्ड से आपको इशू आता है, तो ब्लैक एंड वाइट मिक्सचर वाला चकला लाकर किचन में रखिए, इससे केतु ठीक होता है। तवे से रिलेटेड कुछ और बातें हैं जो जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। जैसे जब आप तवे को गर्म करें या कढ़ाई को गर्म करें तो उसमें चुटकी भर नमक डाल दें और फिर उस नमक को बाहर निकाल कर आप साइड में छोड़ दें या बर्तन धोने वाली जगह पर बहा दें। ये नमक आपके घर की सारी नेगेटिविटी को लेकर निकल जाएगा। लेकिन ध्यान रहे नमक के साथ में मिर्ची या हल्दी कोई और चीज़ मिक्स ना हुई हो। अगली चीज़ ये कि जब भी आप खाना बनाएं और बर्तन खाली हों तो उनको गैस पे नहीं रखें, अगर ज़रूरत नहीं है तो गैस से उतार दें। और जब भी इन्हें रखें अपनी गैस के राइट साइड की तरफ रखें, लेफ़्ट साइड की नहीं, ताकि ये प्लैनेट आपकी सोच को, आपके इमोशंस को और आपकी लाइफ में किसी भी चीज़ को एक्सीडेंटली ना लेकर आए। इसके अलावा एक और बात आपको बताती हूँ कि जब भी आप कढ़ाई और तवे को रखें, हमेशा ड्रॉअर में या जो भी आपके घर की अलमीरा है उसमें बंद करके रखें, इसको खुले में नहीं रखना चाहिए। जब भी तवा ठंडा हो या उतर जाए तो आप इसको नींबू और नमक से साफ़ करके रखें। कढ़ाई और तवा जितने चमकदार होंगे आपकी किस्मत भी उतनी ही चमकेगी। इसके साथ साथ तवे और कढ़ाई को कभी भी तीखी चीज़ों से ना खुरचें। अगर आपको लगता है इस पर चिकनी चीज़ें चिपकी हुई हैं तो पाँच दस मिनट इस पर हल्का गर्म पानी अंदर भर कर रख दीजिए। जब ये बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए तो इसको आराम से उतार लीजिए, लेकिन खुरच खुरच के इसको नहीं यूज़ करें। कई बार लोग क्या करते हैं, तवे के अंदर ही हाथ डालकर झूठा खाना निकाल लेते हैं, आधी रोटी खाकर आधी झूठी रोटी तवे के ऊपर रख देते हैं, तो इसके ऊपर झूठा खाना भी आपको नहीं रखना है। आइए बात करते हैं तवे के साथ साथ रोटी की। तवे की बात तो मैंने कर ली, कढ़ाई की बात आपको बता दी, लेकिन तवे के ऊपर जो सबसे ज़रूरी चीज़ बनती है रोटी। रोटी हमारी बेसिक नीड है, तभी कहा जाता है रोटी कपड़ा और मकान। ऐसे नहीं है साउथ इंडियंस चावल पर भी रह लेते हैं, लेकिन basically staple diet as in अनाज आपकी बेसिक नीड है। तो मैं आपको तवे की बात बता रही हूँ और रोटी की बात ना बताऊँ ये कैसे हो सकता है। आइए रोटी से जुड़ी भी कुछ खास बातें आपको बताती हूँ। आपको ध्यान है मैंने आपको कहा था तवा गर्म करके आप पहली रोटी एक बड़ी बना लें। इस रोटी के आप चार टुकड़े कर लें। अब इस चार टुकड़ों को हमको कैसे यूज़ करना है आपको बताती हूँ। एक टुकड़े के ऊपर आप हल्का सा घी लगाकर, गुड़ लगाकर आप गाय को खिला दें। दूसरे टुकड़े को आप दूध के साथ मिक्स कर कर डॉग को दे दें। तीसरे टुकड़े में आप दही और चीनी मिक्स करके कौओं को दे दें। और चौथे टुकड़े में आप चीनी, उसको बिल्कुल भुरक के चीनी और नारियल का भूरा मिक्स करके चींटियों को दें। देखिए जब आप गाय को रोटी देते हैं तो आपका शुक्र मजबूत होता है, जिससे आपके लाइफ में कंफर्ट आते हैं। जब आप डॉग को रोटी देते हैं तो आपका केतु और शनि ठीक होता है, जिससे आपकी लाइफ में ऑब्स्टिकल्स नहीं आते।
जब आप कौवों को रोटी देते हैं तो आपके पितृ प्रसन्न होते हैं और आपको अपने बड़े बुजुर्गों से आशीर्वाद मिलते हैं। और जब आप चींटियों को खाना देते हैं तो आपका राहु प्रबल होता है, जिससे आपकी मेहनत का रिजल्ट आपको मिलता है। तो ये काम ज़रूर करें। इसके अलावा अगर आप किसी लव्ड वन को रोटी खिलाएं तो आप रोटी बनाने के बाद रोटी के ऊपर रिंग फिंगर से घी से ओम बनाएं और फिर आप अपने बच्चों को या अपने हस्बैंड को परोसें। इससे आपके आपसी रिलेशनशिप में शांति रहेगी। अगर आपको किसी को अट्रैक्ट करना हो, आपके हस्बैंड आपकी तरफ ध्यान नहीं दे रहे हैं, तो रोटी बनाएं और रोटी के ऊपर, फूली हुई रोटी के ऊपर अपना नाम अपनी रिंग फिंगर से गाय के घी से डिप कर कर रख दीजिए और फिर उन्हें खिलाइए। इससे आप दोनों की अटैचमेंट बढ़ेगी, आप दोनों का प्यार बढ़ेगा। अगर करियर में बहुत ज़्यादा रुकावट आ रही है तो जब आपके घर में रोटी बन के वो एक के ऊपर एक रख के रोटी के डब्बे में रख दी जाती है ना, तो नीचे से तीसरी रोटी निकाल दीजिए। बिना किसी को कुछ बोले एक उंगली में घी डुबोइए, एक में सरसों का तेल, रोटी पर यूँ लकीर खींच लीजिए और जाकर डॉग के आगे डाल दीजिए। अगर डॉग ना मिले तो किसी खाली जगह पर डाल दीजिए कि कोई जानवर खा ले। ऐसा करने पे आपकी प्रॉब्लम छूमंतर हो जाएगी। अगर घर में झगड़े बहुत होते हैं तो दोपहर को एक रोटी बनाइए जो गाय को खिलवाइए और रात की लास्ट रोटी डॉग के लिए रखिए। ऐसा होने पर आपके घर में चिक-चिक और कलेश नहीं होंगे। आपके घर में जब कोई मांगने वाला आए तो उसको खाने के साथ साथ रोटी ज़रूर दें। ऐसा करने पर आपके सारे प्लैनेट स्ट्रांग होते हैं और आप पर बहुत कृपा बरसती है। चलिए बात करते हैं आज के तीसरे महा उपाय की। अगर आपको ऐसा लगता है कि लाइफ में स्ट्रेस बहुत ज़्यादा है, डिप्रेशन बहुत ज़्यादा है, तो चार चम्मच दूध को शिवलिंग पर हर दिन लगातार 44 डेज डालने से आपका डिप्रेशन दूर होता है। आपने यही देखना है कि ये दूध जो है वो आपकी डिप्रेशन को लेकर जा रहा है। ये तो बात हुई रोटी की, लेकिन इससे हमारी बात ख़त्म नहीं होती। अब आपकी लाइफ में थोड़ा स्पाइस लेकर आते हैं, यानी कि बात करते हैं उस मसाले की जो आपकी बहुत सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेगा। लेकिन ये मसाला आपकी किचन में उसी ड्रॉर में पड़ा हुआ है जिसको आप रोज़ दिन में कम से कम दस बार खोलती हैं। ये ड्रॉर है मसाले का ड्रॉर। हम बात कर रहे हैं काली मिर्च की। ये काली मिर्च आपकी लाइफ की प्रॉब्लम कैसे सॉल्व कर सकता है, आइए आपको बताती हूँ। सबसे पहले काली मिर्च जो है ये शनि प्लैनेट को रिप्रेजेंट करता है। जब आपका शनि बहुत ख़राब रिजल्ट देने लगे तो आपको काली मिर्च किसी भी धर्म स्थान पर दान कर देनी चाहिए, जैसे मंदिर, गुरुद्वारा। जब आपको लगे शनि की साढ़े साती या ढैया चल रही है तो आप काली मिर्च को खाएं, लाल मिर्च को नहीं, इससे आपके प्लैनेट्स ठीक होंगे। जब आप किसी ज़रूरी काम पर बाहर जा रहे हों तो सात या दस काली मिर्च के दाने अपने आगे से यूँ बिखेर दें, उसके ऊपर पैर रखते हुए जाएंगे तो आपके काम बिना अड़चन के पूरे होंगे। अगर आपको ऐसा लगता है कि आपकी लाइफ में सब कुछ खराब खराब चल रहा है तो काली मिर्च लेकर उसको कूट कर अपने ऊपर से वार कर किसी सुनसान जगह छेड़ देने पर आपकी लाइफ की काफ़ी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती हैं। अगर आपके एनिमीज़ आपको बहुत तंग करते हैं, बहुत दुश्मन बन गए हैं, तो काली मिर्च के दाने लीजिए हाथ में, ओम क्लीम ओम क्लीम कहते हुए घर के हर फैमिली मेम्बर के ऊपर से वारिए और इसको जाकर घर के साउथ डायरेक्शन की तरफ जाकर फेंक दीजिए, आपके दुश्मन शांत होने लग जाएंगे। आपके घर की नेगेटिव एनर्जी ख़त्म करने के लिए एक तो आप वेस्ट डायरेक्शन में कटोरी में थोड़ी सी काली मिर्च डाल के रख दें।
इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, काली मिर्च, हींग और कपूर को पीस के साथ में गोलियां बना लें छोटी-छोटी। अब ये छोटी-छोटी गोलियां जो हैं ये दो पार्ट्स में डिवाइड कर लें और इनको तीन दिन तक लगातार जला दें, सुबह और शाम, जो दो पार्ट्स की डिवाइड करी थी। ऐसा करने पर घर की सारी नेगेटिव एनर्जी जो है वो खत्म हो जाती है, सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। इसी तरीके से मुझे याद आया कि राहु और केतु को ठीक करने के लिए आपको कोई उपाय बताऊं, तो चलिए आपको बताती हूँ आज का चौथा महा उपाय। मैंने आपको शिवलिंग वाली बात बताई डिप्रेशन को दूर करने के लिए। ठीक इसी तरीके से इंस्टेंट प्रॉब्लम्स आती हैं जो सॉल्व ही नहीं होती है या कोई काम बनता नहीं है, तो शिवलिंग के ऊपर जो सांप होता है ना, अपने हाथ में इस जगह पर दूध भर लीजिए और सा वो जो शिवलिंग के ऊपर सांप होता है यूजुअली वो पांच मुंह वाला होता है, उसको वासुकी सांप, उसको आप अपनी यहाँ पर रखकर सांप के पास दूध रखिए। इसको आप 10 से 20 सेकंड तक रखिए और फिर दूध को शिवलिंग के पास में डाल दीजिए। इससे आपकी लाइफ में राहु और केतु की एनर्जीज बैलेंस हो जाती है। ये तो हुई काली मिर्च की बात। अब मैं लाल मिर्च की बात ना करूं ऐसे कैसे हो सकता है। आइए आपको लाल मिर्च से जुड़ी कुछ खास बातें बताती हूँ। एक तो जब नज़र लगे तो क्या करें, आप हवन कुंड के ऊपर थोड़ी सी लाल मिर्च को जिस इंसान को नज़र लगी है उसके ऊपर से वार करें या सिंपल न्यूज़पेपर पे रखकर जला दीजिए। आज से पूरी तरह से नज़र उतर जाती है। पांच लाल मिर्च को लाल कपड़े में बांधकर ऊपर से वार कर खाली जगह पर दबा देने से भी नज़र ख़त्म हो जाती है। पॉजिटिविटी लाने के लिए एक जग में 21 लाल मिर्च के बीज डालकर सिर के ऊपर से सात बार वार कर किसी खाली जगह पर फेंक देने से भी सारी टेंशन खत्म हो जाती है। लाल मिर्च को अगर आप कुछ दिन ना खाएं तो आपका मंगल जो है वो वीक हो जाता है। ऐसे में अगर जिन लोगों को गुस्सा बहुत आता है उनको लाल मिर्च को अवॉइड करना चाहिए। लाल मिर्च को एक काले कपड़े में रख कर उसको कूट कर आप किसी भी बीमार इंसान के बेड के नीचे एक दिन के लिए रखिए और उसके बाद जाकर पब्लिक टॉयलेट के बाहर छोड़ आइए, तो बीमार इंसान की सेहत ठीक रहेगी। आइए बात करते हैं आज आपकी राशि की। कौन सी राशि वाले के घर में कौन सा मसाला कभी खत्म नहीं होना चाहिए ये आपको बताती हूँ। और गुड लक के लिए मसाला घर में लेकर भी आ सकते हैं ताकि पॉजिटिविटी बनी रहे और इस मसाले का इस्तेमाल भी ज़रूर कीजिए। मेष राशि वाले लोग अपने घर में तेज पत्ते को लाएं और तेज पत्ते का इस्तेमाल रेगुलरली करें। वृषभ राशि वाले लोग अपनी किचन में कभी भी धागे वाली मिश्री को ख़त्म नहीं होने दें ताकि घर में मिठास रहे। मिथुन राशि वाले लोग अपने घर में काला सरसों ज़रूर रखें, यह आपके घर की दिक्कतों को खत्म करेगा। कर्क राशि वाले लोग अपने घर में चावल जहाँ पे रखते हैं उसमें सूखे नीम के पत्ते ज़रूर डालें। सिंह राशि वाले लोग अपने घर में कभी भी गुड़ को ख़त्म नहीं होने दें। कन्या राशि वाले लोग अपने घर में पीली सरसों को रखें और उसका इस्तेमाल भी करें। तुला राशि वाले लोग अपने घर में किचन में सामान में थोड़ी सी चावल के अंदर लौंग को डालकर रखें। बात करते हैं वृश्चिक राशि वाले लोग। वृश्चिक राशि वाले लोग घर में लाल मसूर को हमेशा रखें और उसके अंदर एक लाल मिर्च सूखी डाल के रखें। धनु राशि वाले लोग अपनी किचन में हमेशा सरसों को रखें और उसके साथ साथ केसर को भी रखें। बात करते हैं मकर राशि वाले लोगों की। काली मिर्च आपके घर में कभी खत्म नहीं होनी चाहिए, लेकिन हाँ, साबुत वाली, पिसी वाली तो हो ना हो कोई बात नहीं। इसी तरीके से कुंभ राशि वाले लोग अपने घर में काली सरसों और कड़ी पत्ते को साथ में रखें। मीन राशि वाले लोग अपने घर में हल्दी को कभी भी खत्म नहीं होने दें। अब बात करते हैं उनकी जिनका आज जन्मदिन। जिनका आज जन्मदिन है उन्हें मेरी तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएं। ये साल आपके नए नए काम, नए नए वेंचर्स, पार्टनरशिप की अपॉर्चुनिटी को लेकर आएगा। आई होप आप इसको बहुत अच्छे से एंजॉय करें। ध्यान रखें, थर्सडे के दिन अगर जेंट्स हैं तो शेव नहीं करें और लेडीज़ हैं तो बाल नहीं कटाएं, वैक्सिंग नहीं कराएं। अगर आप इतना भी कर लेंगी तो साल भर खुशियाँ आपकी दामन में रहेंगी। चलिए बात करते हैं आज की पांचवी और आखिरी महा उपाय की। अगर आपको ऐसा लगता है कि बहुत ज़्यादा नज़र लगी है, पूरी फैमिली को नज़र लगी है, तो घर में थोड़े से गोबर के उपले के ऊपर लाल मिर्च जलाकर घर के कोने-कोने में घुमाकर और कपूर डालते रहने पर घर की सारी नेगेटिविटी खत्म हो जाती है। अब बात करते हैं आज की सबसे स्पेशल और ख़ास एस्ट्रो टिप की। अपने घर को नेगेटिविटी से बचाने के लिए आप एक काम करें, नींबू के जूस में काली मिर्च के दाने डालकर अपने घर के चार कोनों पर एक रात अमावस्या के लिए छोड़ दें। अगले दिन उसको उठाकर किसी आइसोलेटेड जगह पर छोड़ दीजिए। आपके घर की सारी नेगेटिविटी ये नींबू और काली मिर्च एब्जॉर्ब कर लेगा और वो बाहर चली जाएगी। एक एक नींबू चार कोनों के लिए रखना है और साथ साथ दाने काली मिर्च के डालने हैं। आज के लिए इतना ही, वक्त हो गया है मेरे जाने का। कल आपके घर, आपकी किस्मत और आपकी लाइफ के बारे में और ज़रूरी बातें करेंगे, तो कल का शो ज़रूर देखिए। आप हमारा शो यूट्यूब पे भी देख सकते हैं अगर आपसे मिस हो गया हो या आप इसको दोबारा देखना चाहते हो, और इसको लोगों के साथ शेयर भी करें ताकि पॉजिटिविटी हम सब मिलके फैला सकें। अब मुझे इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिए। Bye bye, take care.
Family Guru. साकार करें सपने अपने।